नमस्कार दोस्तों, फाइनली बुद्धवार को याने 19 अपरेल को शाओमी कमपनी ने अपना नया Mi 6 फ्लैक्शिप स्मार्टफोन चाना में पेश कर दिया है इस डिवाइस के 64GB और 128GB इंडिल स्टोरेज वाले दो स्टोरेज वैरियंट है 64GB स्टोरेज वैरियंट की कीमत करीब 23,500 रुपई की रखी गई है वा 128GB स्टोरेज वैरियंट की कीमत लगभग 27,000 रुपई के आसपास है इन दो वैरियंट के अलावा शाओमी कमपनी ने एक तीसरा वर्जन भी लांच किया है जिसका नाम है Mi 6 Ceramic जिसके चारो साइड पर curved ceramic body है और इसके पीछे की तरफ 18K gold plate camera दिया है खबर है इस वैरियंट की कीमत करीब 28,000 रुपई के आसपास होगी और 28 अप्रेल से ये स्मार्टफोन विक्री के लिए चायना में उपलब्ध होंगे तो इस नए फ्लाक्षी स्मार्टफोन में क्या खास बाते हैं उस पर एक क्विक नजर डालते हैं मेरा नाम है वीभा और दरोगाजी.com पर आप सबका स्वागत है दोस्तो Mi 6 की सबसे अच्छी खासियत है Octa-Core Qualcomm Snapdragon 835 Chip जिसकी Frequency is 2.5 GHz की है यह सबसे latest processor है जो काफी smooth perform करता है इसी के साथ ही multitasking के लिए इसमें 6 GB की बड़ी RAM दी गई है बड़ी RAM lag problem नहीं होने देगी और gaming वो graphics के लिए device में 540 Adreno GPU दिया है दोस्तो event में company ने ये भी दावा किया है कि Mi 6 में इस्तेमाल किया गया Snapdragon 835 processor graphics performance के मामले में iPhone 7 और Samsung Galaxy S8 से बहतर है Mi 6 में 5.15 इंच का display है जो eye care mode के साथ आता है पर display resolution की जानकारी event में नहीं दी गई ये display आँखों को आराम देगा बड़ी की बात करें तो device के चारो साइड में 3D glass का इस्तेमाल हुआ है जो Mi 6 के look को और आकरशक बनाता है इसके side stainless steel के बने हैं इसमें 4 और 3D curved है और ultra reflective mirror finishing भी दी गई है और company ने कहा है कि Mi 6 का silver version अब देखे गए blue version से पूरी तरह से अलग feel देगा और जिस तरह से rumor सुदने में आ रहे थे कि Mi 6 में dual camera setup होगा वैसा ही हुआ Mi 6 में dual camera setup दिया है जिसमें 12MP का wide angle lens है और दूसरा 12MP का telephoto camera lens दिया है इसमें optical image stabilization का भी feature है डिवाइस के fingerprint sensor को home button के साथ front side में place किया गया है और ये device splash resistance है यानि पानी के बोचारों से ये feature device को बचाएगा Connectivity में ये device 4G network को support करता है जिसकी download speed 600 Mbps की है वो upload speed 100 Mbps की है दोस्तों ये dual sim smartphone है इसमें 3350 mh की बड़ी battery का support भी दिया है Mi 6 में dual speaker है और Mi company ने पहली बार किसी Mi handset में dual speaker का इस्थिमाल किया है ये speaker stereo quality का sound देगा इस device में NFC support है और ये Mi payment system के साथ आएगा और company ने ये भी दावा किया है कि Mi 6 एक नए MIUI के साथ आएगा इसमें background app को freeze करना, application को restrict करना और power saving mode जैसे feature होंगे तो दोस्तों फिलाल कले इस वीडियो में इतना ही हमें उमीद है कि ये take update आपको पसंद आया होगा हम Mi 6 के बाकी feature वर specification की detail जानकारी मिलते ही आपको जरूर बताएंगे तो हमें like and subscribe जरूर करिएगा और इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका शुक्रिया